Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में दे रखा है कि बलून, रोप और ये मंकी, ये तीनों क्या है? तीनों रेस्ट में है, हवा में है तीनों। इसके बाद दिया हुआ है कि if the monkey reaches the top of the rope, यदि मंकी रोप के टॉप पे पहुँच जाता है तब किस डिस्टेंस से जो बलून होगा वो डिसेंड नीचे आएगा। इसका डिसेंड का मतलब क्या है, कितने डिस्टेंस से वो नीचे आएगा। तो let us suppose जो बलून और मंकी है, एक वो कंडीशन हो जाएगी जब मंकी जो है वो पूरा यहाँ पहुँच जाएगा। तो जब मंकी, ये जो है बलून है और मंकी यहाँ पहुँच गया, तो इसको थोड़ा सा हम डिस्प्लेस कर लेते हैं। Let us suppose balloon थोड़ा सा नीचे आ गया, तो ये भी हमारा क्या हो गया, कुछ नीचे आ गया। तो सिचुएशन कुछ इस तरीके से होगी हमारे पास, ये मंकी हो जाएगा, अरे ये बलून का मास m हो जाएगा और ये मंकी का मास स्मॉल m हो जाएगा। दोनों जब मंकी ऊपर पहुँच गया तब बलून जो है वो थोड़ा सा नीचे डिसेंड हो गया। इनिशियल पोजीशन इसकी ये रही होगी, अभी पोजीशन घट के कुछ ये हो गई है। तो पूछ रहा है कितने लेंथ से डिसेंड होगा, तो ये हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस केस में जो हमारा CENTRE OF MASS है, let us assume वो जीरो जीरो कोऑर्डिनेट है। तो इनिशियल केस में CENTRE OF MASS क्या हो जाएगा, यदि इस कोऑर्डिनेट को हम जीरो जीरो एज्यूम कर लेते हैं तो अब CENTRE OF MASS और इसको हम क्या कंसीडर करेंगे, जीरो कॉमा एल। तो यहाँ जो CENTRE OF MASS हम कैलकुलेट करेंगे वो क्या करेंगे, कैपिटल एम इंटू इसका कोऑर्डिनेट जीरो प्लस स्मॉल एम और इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, L divided by sum of masses क्या हो जाएगा, एम प्लस एम। मीन्स जो CENTRE OF MASS हो जाएगा वो कहाँ हो जाएगा, M M plus capital M into L. तो ये जो CENTRE OF MASS होगा यहाँ से सम पर्टिकुलर डिस्टेंस पे होगा, जो कि डिस्टेंस किसके इक्वल है, ये डिस्टेंस इक्वल है small m by small m plus capital M L, इस डिस्टेंस के इक्वल है ये जो पूरी डिस्टेंस है, और यहाँ कहीं CENTRE OF MASS होगा। अब जब बंदर ऊपर चला गया या मंकी ऊपर चला गया है तो CENTRE OF MASS हमारा कहाँ है, जीरो जीरो पे। तो जो CENTRE OF MASS में शिफ्ट हुआ होगा वो कितना होगी, हो गया होगा। तो हम अब निकालेंगे shift in CENTRE OF MASS, तो वो कितना हो जाएगा, CENTRE OF MASS में कितना शिफ्ट हो जाएगा, zero. Final CENTRE OF MASS क्या है, जीरो जीरो है। इनिशियली CENTRE OF MASS क्या था, ये था minus M by M plus M L. Mean centre of mass क्या हो जाएगा, थोड़ा सा नीचे से, निगेटिव शो करने का मतलब क्या है, निगेटिव वाई एक्सिस पे शिफ्ट हुआ है, तो CENTRE OF MASS हमारा कहाँ शिफ्ट हो गया, निगेटिव वाई एक्सिस में शिफ्ट हो गया है। और वही हमसे पूछा जा रहा है कि कितने लेंथ से शिफ्ट हुआ होगा CENTRE OF MASS, या कितने लेंथ से जो बलून है वो डिसेंड हो गया होगा। तो कितने लेंथ से डिसेंड हुआ होगा, तो ये ये जो लेंथ आएगी वो हमारे पास ये आ जाएगी small m by capital M plus m into L.